साथियों, इस वर्ष हम आजादी के 75वें वर्ष में प्रवेश करने वाले हैं। हमारे सामने चुनौतियां जरूर है, लेकिन विकास का पहिया हमें तेज गति से आगे बढ़ाते रहना है। आप भी अपने गांव के विकास के लक्ष्य तय करें और तय समय सीमा में उन्हें पूरा करें। जैसे कि ग्राम सभा में आप स्वच्छता को लेकर, जल संरक्षण को लेकर, पोषण को लेकर, टीकाकरण को लेकर, शिक्षा को लेकर के एक अभियान शुरू कर सकते हैं। आप गांव के घरों में जल संरक्षण से जुड़े लक्ष्य तय कर सकते हैं। आपके गांव में ग्राउंड वाटर लेवल ऊपर कैसे आए, इसके लिए लक्ष्य तय कर सकते हैं। खेती को फर्टिलाइजर से मुक्त करना हो, केमिकल फर्टिलाइजर से, या फिर कम पानी में पैदा होने वाली अच्छी फसलों की तरफ गांव को आगे बढ़ाना हो, पर ड्रॉप मोर क्रॉप, एक एक बूंद पानी से मबलख पाक कैसे प्राप्त करे, इसके लिए भी आप काम कर सकते हैं। गांव के सभी बच्चे और विशेषकर बेटियां स्कूल जाएं, कोई भी बीच में पढ़ाई न छोड़े। आप सबको मिलकर ये जिम्मेदारी निभानी चाहिए। ऑनलाइन पढ़ाई को लेकर Gram Panchayat अपने स्तर पर किस प्रकार गरीब बच्चों की मदद कर सकती हैं, इसमें आप जरूर अपना योगदान दें। मिशन अंत्योदय सर्वेक्षण, इसमें जो गांव की जरूरतें, जो कमियां सामने आती हैं, हर Gram Panchayat को उन्हें दूर करने के लिए लक्ष्य निर्धारित करने चाहिए। अभी की इन परिस्थितियों में पंचायतों का मंत्र होना चाहिए, दवाई भी कड़ाई भी।